I welcome you all my dear student to my channel Ingenious Study. आज हम देखने वाले हैं class six my English book six का चैप्टर नंबर 1.4 के कुछ पॉइंटर्स है। पॉइंटर जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है, कुछ एक्सरसाइज दी हुई है A Letter From Hingoli chapter के बाद, ठीक है। तो कैसे करना है ये भी हम देख लेते हैं यहाँ पर, है ना। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। आपको लेटर को अच्छे से रीड करना, जो कि पिछले लेक्चर में मैंने करा दिया, आप लोग देख लीजिएगा। तो वेयर डज रमन लिव, रमन कहाँ रहता है? रमन सीधी सी बात है, वो कहाँ पर रहता है? हिंगोली में। तो आंसर सीधे लिख दोगे आप हिंगोली। क्या लिखोगे? हिंगोली, ठीक है, ऐसे हिंगोली आप लिख दीजिएगा, ठीक है। बी, बी क्या है? वेयर डज संजू मामा लिव, संजू मामा जो है रमन के मामा है जो, है ना, वो कहाँ रहते हैं? सगरोली। सगरोली क्या लिखोगे? सगरोली, ठीक है, S A G R O L I, बस इतना ही, छोटे छोटे आंसर लिखना है, सगरोली लिख देना है, ऐसा नहीं पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। C, name the river in Sagroli. Sagroli की रिवर कौन सी थी? मंजारा रिवर। क्या लिखोगे? मंजारा, मंजारा रिवर, ठीक है, लिख लोगे, हम्म, ठीक है। फिर क्या है? Who has a library, library किसके पास थी? किसके पास लाइब्रेरी थी? काका अजोबा। क्या आंसर क्या लिखोगे? काका, फिर यहाँ डैश जैसा कि लिखा हुआ है वहां पर, और अजोबा, ठीक है, काका अजोबा के पास क्या थी? लाइब्रेरी थी, ठीक है। फिर लिखा है if Raman made a list of his relative at Sagroli what names would he write. अगर वो लिस्ट बनाए अपने रिलेटिव की, रिश्तेदारों की जो सगरोली में रहते हैं, तो what names would he write, तो वो कौन कौन से नाम लिखेगा, ठीक है। हम्म, देखो क्या है, क्या क्या लिखेगा, जैसे कि स्टोरी में ही हमने देखा था। देखो यहाँ पर ये जो सारे सारे नाम वो लिखेगा यहाँ से यहाँ तक। ये अज्जी लिखेगा, अजोबा लिखेगा, रामू मामा, ये रामू मामा, ये राजू मामा लिखेगा, और सैला मामी लिखेगा, मीरा मामी, और क्या लिखेगा, तेजस और अवधूत, ये सब उसके रिलेटिव उसके नाम वो लिखेगा अगर लिस्ट बनाएगा तो, ठीक है। अज्जी हो गया, अजोबा हो गया, राजू मामा हो गया, सैला मामी हो गया, मीरा मामी और तेजस और अवधूत। क्लियर है, कर लोगे ये सब चीज़ें, ठीक है। और रिवर का नाम मैंने क्या बताया था? मंजारा रिवर, है ना, तो जो कि यहीं सब यहीं से मिलेगा आपको। देखो ये मंजारा रिवर है, ठीक है। हम्म, देखो आगे क्या है, सारे क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं आप। List the interesting things that Raman did at Sagroli. ऐसी कौन सी इंटरेस्टिंग थिंग है उसकी लिस्ट बनाना जो उसने कहाँ पर सगरोली में किया। Number them according to your preference, उसके नाम नंबर उसी सीक्वेंस में लिखना है जो आपको भी ज़्यादा पसंद हो, है ना। Compare your preference with those of your friend, अपने फ्रेंड्स लोग से भी आपको तुलना करना है कि उनको क्या पसंद आता है ना। तो इसका आंसर मैं आपको सीधे पेज पर लेके जाता हूँ, उसने क्या क्या एंजॉय किया, ठीक है, और उसी को आपको क्रम से लिख देना है। देखो मैं बता रहा हूँ आपको, हम्म देखो एट सगरोली वहाँ पर लिखना ही, आई के जगह अब आप लिख देना ही, है ना। Enjoyed swimming in the Manjara river, पहले पॉइंट में क्या लिखोगे, enjoyed swimming in the Manjara river. दूसरा पॉइंट में लिखोगे playing with Tejas and Avadhoot, इसको भी उसने काफ़ी इंजॉय किया ऑन इट्स बैंक, है ना। एंड और क्या एंजॉय किया, तीसरे में लिखना going on long walk, long walk through the Balaghat hills, इससे भी उसने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। और राइडिंग को भी इंजॉय किया a buffalo on the way back home. तो ये इतनी चीज़ों का आप लिस्ट में ऐसा आप लिख देना, क्लियर है, बस बहुत आसान है, इतना ही आपको करना है। ये इंटरेस्टिंग थिंग थी जो उसने वहाँ पर किया, ठीक है। और क्या पूछा है, spot the exclamation mark in the letter and copy the sentence. जो लेटर है वहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क वाले जो सेंटेंस कौन कौन से, उनको सीधे कॉपी कर लेना है, उनको यहाँ पर लिस्ट बना के लिखना है कौन कौन से सेंटेंस में एक्सक्लेमेशन मार्क्स लगा हुआ है। तो हम देख लेते हैं सीधे चैप्टर में कहाँ का एक्सक्लेमेशन मार्क्स लगा हुआ है। देखो यहाँ पर दिख रहा है, देखो काका अजोबास लाइब्रेरी लिखा हुआ है, तो ये सेंटेंस को आपको वहाँ जैसे का वैसा लिख देना है, है ना। तो पर ये सेंटेंस बहुत बड़ा है, देखो यहाँ से how, how I enjoy से लेकर हाउ से लेकर यहाँ तक के आपको इस सेंटेंस को लिखना है, ठीक है। और कहाँ एक्सक्लेमेशन मार्क लिखा हुआ है, लगा हुआ है, उसको देखें, ले, देख लेते हैं हम लोग। हम्म, ऊपर में होगा ये देखो, है ना, I have reached ring, हाँ यहाँ से नहीं, हाउ से स्टार्ट करना है, ये हाउ से लिखना है। How wonderful were the days we spent at Sagroli, इसको लिख देना है। अनफॉरगेटेबल मोमेंट, ये दो, ये दोनों सेंटेंस को लिख देना और जो नीचे बताया उसे तीनों को लिख देना है ना। ये लिस्ट बना के ऐसे लिखना है आपको, ठीक है। ये होमवर्क आप कर लेंगे, मैंने सारी चीज़ आपको बता दी। और कौन सा क्वेश्चन है, फाइंड एंड कॉपी, ढूंढना है और कॉपी करना है the non English word in the letter. Letter में ऐसे वर्ड है जो इंग्लिश भाषा के नहीं है, है ना, उन्हें आपको क्या करना है, लिस्ट बना के लिखना है। कौन कौन से वर्ड है जो इंग्लिश भाषा के नहीं है, है ना, नॉन इंग्लिश वर्ड जिसको हम कहते हैं, ठीक है, वो हम देख लेते हैं कौन कौन से, उसकी लिस्ट आपको बनाना है। कौन कौन से है, देखो मैं फिर से चैप्टर पे जा रहा हूँ। हम्म, देखो, हम्म, ये आमरस जो लिखा है, आमरस, ये हिंदी का शब्द है, ये इंग्लिश का नहीं है। तो आमरस लिखना, फिर कॉमा लगा के कुरडाई लिखना, पपडाया लिख देना और कांदा भाजी लिख देना, ये सब चीज़ें क्या है, नॉन इंग्लिश वर्ड्स है, इन सबको आप लोग लिख लेना। क्लियर है? ठीक है। और देखो क्या है इससे questions. Make a list of your favourite food या dish, how many of the words are English. पहले लिस्ट बनाओ अपने फेवरेट फूड की और फिर आपको अलग से बताना है कि उसमें इंग्लिश वर्ड कौन कौन से हैं। तो जैसे मुझे पसंद है, आ, ब्रेड पसंद है, सैंडविच पसंद है, समोसा पसंद है, जलेबी पसंद है, पिज़्ज़ा, गुलाब जामुन, एग्स, केक, ये सब चीज़ें पसंद है। तो ये मैं सारी चीज़ें लिख दूंगा और आखिरी में मैं क्या लिखूंगा, इंग्लिश वर्ड्स, है ना, सही बात है। इंग्लिश वर्ड्स में मैं क्या लिखूंगा, सैंडविच मेरा इंग्लिश वर्ड वाली चीज़ जो पसंद है मुझे, ब्रेड, पिज़्ज़ा, एग, केक, ये सब चीज़ें क्या है, इंग्लिश वर्ड है। तो ये सब आप लोग ध्यान से सुनिए और लिखिए, ठीक है। क्या है इंग्लिश वर्ड जो मेरे फेवरेट है, sandwich, S A N D W I C H sandwich, B R E A D bread, P I double Z A pizza, E double G S eggs और सी ए के ई केक। ये ऐसे वर्ड्स हैं जो मेरी फेवरेट डिश में से इंग्लिश वर्ड्स क्या से निकले हैं, ठीक है। हम्म। List five of your favourite book, books और stories, how many of the names are English. आपने फेवरेट बुक जो होगी उसकी लिस्ट बनाना है, जो स्टोरीज आप पढ़ते होंगे उनकी लिस्ट बनाना है। पंचतंत्र की स्टोरी पढ़ते हैं हम, अकबर बिरबल, बिरबल की स्टोरी पढ़ते हैं, ये तो हिंदी नेम है। और इंग्लिश नाम में जैसे मेरे फेवरेट है द ब्लू अम्ब्रेला, ये मेरा फेवरेट है, तो ये आप लिख सकते हो, है ना। The cat in the hat, ये एक स्टोरी जो इंग्लिश स्टोरी, तो आप इसके भी नाम लिख सकते हैं। कौन कौन सी, the blue umbrella, the cat in the hat. Clear है, कर लेना। Find the smaller words hidden, hidden in the following words. यहाँ से आपको छोटे छोटे वर्ड निकालना है जो दिए गए वर्ड्स में छुपे हुए हैं, और do not change the order of the letter in the words. Letters का जो है सीक्वेंस, ऑर्डर को चेंज नहीं करना है, उसी ऑर्डर में लिख करके यहाँ से कुछ छोटे वर्ड्स निकालना है। कौन कौन से यहाँ पर देखो, रीच्ड में R E A C H, reach एक छोटा वर्ड है, रीच को बाहर निकाल लेना। यहाँ वंडर एक छोटा वर्ड है, वंडर को निकाल लेना। यहाँ पर forget, F O R, F O R G E T, forget एक छोटा वर्ड है, वो यहाँ से निकल जाएगा फॉरगेटेबल से। कलरफुल से क्या निकल जाएगा, कलर निकल जाएगा, C O L O U R, colour, colour एक छोटा वर्ड वहाँ से निकल जाएगा। इनकम्पेरेबल से आप कॉम्पेरेबल निकाल सकते हो, क्या निकाल सकते हो, कॉम्पेरेबल।
ये छोटा वर्ड वहाँ से निकल जाएगा। क्लियर है? हम्म। लविंगली से लविंग निकल जाएगा, L O V I N G, तो लविंग यहाँ से छोटा वर्ड निकल गया। तो ऐसे ही वर्ड निकाल के आपको लिस्ट बना देनी, ठीक है। इनकॉम्परेबल में एबल भी एक वर्ड है जो छोटा है और जो निकल रहा है वहाँ से, A B L E able, है ना। एबल का मतलब क्या होता है? योग्य या लायक, है ना। तो ऐसा आप कर लेना। नोट दैट 9 जून 2015 और जून 9 2015 इज रीड एज, इसे कैसे पढ़ते हैं जो लिखा हुआ है ऐसे पढ़ते हैं, द नाइन्थ ऑफ जून 2015। कैसे पढ़ते हैं? ऐसा लिखा हो या ऐसा लिखा हो, पढ़ते कैसे हैं? द नाइन्थ ऑफ जून 2015 ऐसे पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे ही 1 जनवरी और जनवरी 1 इज रीड, उसे कैसे पढ़ते हैं? द फर्स्ट ऑफ जनवरी। क्या लिखते हैं? द फर्स्ट ऑफ जनवरी। तो वैसे ही 15 अगस्त को क्या लिखेंगे? The fifteenth of August, the fifteenth of August. 22 दिसंबर को क्या लिखेंगे? द ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर। 26 जनवरी को द ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी। इसको क्या लिखेंगे? द फर्स्ट ऑफ मई। इसको क्या लिखेंगे? द ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून, ठीक है ना। आप हैप्पी न्यू ईयर मनाते हैं तो क्या बोलते हैं? थर्टी फर्स्ट बोलते हैं कि नहीं? 3 और 1 को क्या लिखते हो आप? थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, दिसंबर की 31 तारीख। क्लियर है? इस तरह से आपको आना चाहिए लिखते हैं ना। देखो यहाँ पर कुछ ऑर्डिनल नंबर जो ऑर्डर को बताते हैं, है ना, ये पता रहना चाहिए। जैसे 1 तो ठीक है, लेकिन इसको फर्स्ट बोल देंगे तो ऑर्डर को बताएगा, सीक्वेंस को बताएगा, है ना। First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. देखो ट्वेल्थ की स्पेलिंग बहुत यहाँ पर ध्यान से रखना है। ट्वेल्व की स्पेलिंग क्या है? T W E L V E twelve. Twelve की स्पेलिंग सबको पता है spelling, T W E L V E twelve. लेकिन ट्वेल्थ की स्पेलिंग लोग गलत कर देते हैं, ऐसा लिख देते हैं T W E L T H लिख देते हैं ट्वेल्थ की, ऐसा कुछ भी नहीं है। जबकि ट्वेल्थ की स्पेलिंग में क्या आता है? T W E L F, T W E L F T H, यहाँ बीच में एफ डालना पड़ता है। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसको आप याद रखना। ट्वेल्थ की स्पेलिंग क्या है? T W E L F T H, twelfth, ठीक है। फिर थर्टीन्थ, फोर्टीन्थ, फिफ्टीन्थ, ट्वेंटियथ, है ना, ट्वेंटियथ बोलते हैं, ट्वेंटीन्थ नहीं है ना, ट्वेंटी का ट्वेंटियथ बनता है। वैसे ही नाइन, नाइन का नाइन्थ कैसे बनता है? आप बोलेंगे सर नाइन तो ऐसा बनता है ना, एन आई एन ई, नाइन्थ में सिर्फ टी एच जोड़ दो नाइन्थ बन जाएगा, ऐसा नहीं है। देखो नाइन्थ की स्पेलिंग अलग है, देखो यहाँ पर देखो कंपैरिजन करो आप, है ना।
N I N T H है नाइन्थ की स्पेलिंग। तो नाइन्थ और ट्वेल्थ की जो स्पेलिंग है थोड़ी सी अलग है, इसको अच्छे से देख लेना। ट्वेंटियथ की spelling T W E N T I E T H, twentieth. तो स्पेलिंग आपको याद रखना है ऑर्डिनल सीक्वेंस, ठीक है। इससे फिर ये कैसे चेंज किए, है ना, इस, इस नंबर्स को आपने ऑर्डिनल नंबर में कैसे चेंज किए, ठीक है। ये जो नंबर होते हैं कॉर्डिनल नंबर कर, कहलाते हैं, कौन से, कॉर्डिनल, और ये जो है ऑर्डिनल नंबर कहलाते हैं जो बाद में लिखे हुए हैं। तो सबकी स्पेलिंग अच्छे से एक बार लिख लिख के देखना है, ठीक है। और कुछ है क्या? हाँ, यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, Kamya is writing letter to different people. जो काम्या है अलग अलग लोगों की क्या लिख रही है, वो लेटर लिख रही, ठीक है, है ना। तो आपको उसकी हेल्प करना है, ठीक है। जैसे वो काम्या अपने फादर को लेटर लिख रही, तो फादर को लेटर लिख रही तो स्टार्ट कैसे करे, किससे करेगी, इस लिस्ट में से छांटना है कि स्टार्ट कहाँ से करेगी वो, ठीक है। यहाँ से आपको छांटना है, ठीक है। और दूसरी चीज़, हम्म, और लास्ट लाइन क्या लिखेगी वो, और जब साइन करेगी, साइन, साइन ऑफ विद, तो साइन करने से पहले अपने आप को क्या लिखेगी वो, है ना। ये तीन चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट रखना है। हर लेटर में अलग अलग होती है, आप किसको लेटर लिख ले उस पर डिपेंड करता है। अगर आप अपने फादर को लेटर लिख रहे हो तो क्या लिखोगे, डियरेस्ट डैडी। कामया कोई लड़की अपने फादर को लेटर लिखेगी तो स्टार्टिंग बिगिन विथ कैसे करेगी वो, डियरेस्ट डैडी। और लास्ट लाइन के क्या लिखेगी, लव एंड वार्म रिगार्ड, सही है। तो पहला पहला पॉइंट आपको पढ़ लेना है। साइन ऑफ विद, पीला वाला चार्ट देखो, साइन ऑफ विद मतलब किससे खत्म करेगी वो, यहाँ से क्या लिखेगी, योर लविंग डॉटर, क्लियर है। और देखो बहुत सीक्वेंस में ही दिया हुआ है आपको। जब वो काम्या जो है अपने यंगर ब्रदर, अपने बड़े भाई को लेटर लिखेगी, किसको, अपने बड़े भाई को, तो स्टार्ट किससे करेगी, माय डियर बिट्टू। आप भी अपने बड़े भाई को लिखोगे तो माय डियर लिखोगे और फिर उसका नाम लिखोगे लेटर में, क्लियर है, ध्यान में रखना इस चीज़ को। और दूसरी चीज़ क्या है, लास्ट लाइन क्या लिखोगे, टेक केयर। क्या लिखोगे, अपने भाई को लिखोगे तो टेक केयर, ठीक है। और आखिरी में साइन करने से पहले आप क्या लिखोगे, your one and only sister, your one and only sister, अपने भाई को लेटर लिखोगे तो इस तरह से आप साइन करने से पहले ये लाइन लिखोगे और उसके नीचे अपनी साइन ऐसी कर दोगे, क्लियर है। हम्म, वैसे ही पूरा सीक्वेंस आपको फॉलो करना है, उसी सीक्वेंस में यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। कोई यहाँ पर डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। अपने फ्रेंड को लिखेगी मान लो काम्या लेटर, तो स्टार्ट कैसे करेगी, इस लिस्ट में तीसरा नंबर क्या है वो देख लो, तीसरे स्टेप पे जो लिखा हुआ है, है ना। कैसे स्टार्ट करेगी, हाय मीता, अपने फ्रेंड को लिखेगी तो हाय मीता। और जो क्या बोला है, लास्ट लाइन क्या लिखेगी अपनी फ्रेंड के लिए वो, सी यू सून, क्या लिखेगी? सी यू सून। और साइन ऑफ विद में क्या लिखेगी, मतलब साइन करने से पहले जस्ट पहले क्या चीज़ लिखेगी वो देखो थर्ड नंबर पे क्या दिया हुआ है, हम्म, योर्स, क्या लिखेगी? योर्स, सही बात है, ऐसा लिखेगी। तो ऐसा करके आप लोग सारी चीज़ों को अच्छे से डील कर सकते हो। क्लियर स्टूडेंट? हम्म, तो अब यहाँ पर और क्या है, क्वेश्चन नंबर एट देख लो। In how many ways can you translate the following words into your mother tongue. ये वर्ड्स हैं, इनको अपनी मदर टंग में चेंज करना। जैसे मैं हिंदी बोलता हूँ तो अंकल को मैं अपने भाषा में चाचा बोलता हूँ, है ना, आंटी को चाची बोलता हूँ, ग्रैंडफादर को दादाजी, इसको दादी, इसको कजिन को अपना चचेरा भाई बोल देता हूँ, सही है, या माम भाई, चचेरा भाई, इस टाइप से, फुफेरा भाई, इस टाइप से हम कह देते हैं। तो आपको भी अपनी मदर टंग में चीज़ों को लिखना है, ठीक है। हम्म, राइट द टर्म ऑफ, और ये क्या आखिरी question, write the terms of address you use for your favourite और फैमिली फ्रेंड। अपने फेवरेट और फैमिली फ्रेंड के लिए आप किस टाइप के वर्ड यूज़ करते हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अपने दादाजी को क्या कहते हैं, जैसे मामा को संजू मामा कह दिया, काका अजोबा कह दिए किसी को, तो वैसे ही आप अपने रिलेटिव्स को क्या क्या कहते हैं आपको लिखना है। क्लियर स्टूडेंट? ठीक है, तो आज के लिए इतना ही है ना। ये लेक्चर की मैंने एक्सरसाइज सारी करा दी है। फिर हम 1.5 न्यू जोश प्रोजेक्ट करके जो चैप्टर है, है ना, देखो ये, ये चैप्टर हम अगले लेक्चर में डील करेंगे। Thank you very much student. मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना कि आपने वीडियोस देखी है या नहीं देखी और आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये सब चीज़ें आपको कमेंट करके बतानी। Thank you very much student.